नमस्कार आधर्णिया दर्सक बेद मीडिया प्लान को प्रस्तुती कारेक्रम नेपाल टूडे लिये रह उपस्तिक बायकाच्वान। हामी दैनिक कती गंटा काम गर्छों। के गर्छों। हामीले कहीले समिक्ष्या गरेकाच्व। मेहनत गर्ने होबने हाम्रही माटोमा प्रस्त संभाबना अनि अफसर अरुछर। तरा अफसर र संभाबना पहिचान गर्नमने हामी चुकी रहेकाच्व। तेसेले अफसर खोजी को गंतव्य बिदेशी पुगोल बनने गरे को छाँ तरा हामी ले सानो प्रयास बाट सफल हुने हरु तरफा कहीले इ आखाप पुर्याए कारेक्रम को थालनी गरों भकतपुर्मा कुरीलो खेती गरेरा उद्धम सिलता को नमूना बने का एक जना किसान को शफलता को कथा बाट यहां आमले महवादी कास मन्छा यह लाइज जोटी मारे पने मार मूं सब्सके ना किये कास मूं जाज पुर्याए यो हासो रा खुशी का पचाडी उनको धरिया लगन सिलता रा परिश्त्रम लुके को छाँ लगाब का साथ कामगर्ने हो भने आर्थिक उन्नती गर्ने थुप्रई तरीका र बाटा चन भनने सिक्न राजधानी का पासिन दालाई अंतक कतै जानू पर्देन भक्तपुर्को जगाती बापुगे हों छाँ जहां बिगत सत्र वर्ष जेक्ती ब्यवसाइक तरकारी खेती गरेर राम्रो आमदानी गरी रहका गिर्शक्षन भक्तपुर्क उप महानगर्पाली का वडान वर्षाथ बोल्मरी लिबासी राजाराम कवं पचास बर्षिय कवं जिन्दगी का अधिकाम्स समय खेत बारी में बिदाई सकेका छान। तरकारी का बिरुवा रा मार्टु संग खेल्दै खेती मा धेरै प्रयोक गरी सकेका उनी। पचिल्लो समय साथी हरुले कुरीलो लगाय को देखे पची ते स्तर्म आकर्सित भार का थिये। उन्हें विशेश ज्यान र जानकारी नली कुरीलोको बेरना राखे का कबंगले साथी भायले गरे को खेती हर दै यो खेती को शुरुवात गरे का थिये। यो खेती एस्तरी मौलायो की उनी अहिले तेही तरकारी खेती में मक्खा शाथ। कुरीलोको बेवसाइक तरकारी खेती गरे का कबंगले किर्शी सम्मंदी उन्हें अपचारिक तालिम वा शीप सिक्म परेना। इच्छा प्रियोक रा धायरिय उनको सफलता को सिर्धी हो। इच्छा सकती बलियो भाय और सम्भाव के ही चाहिना। कबंग इसको उधारन हुन। इच्छा सकती खेती हो। मत आइके करेला राखने यह कर नाग। मन अहले बियो और यह वै एगल्डीन यू का ल Bluetooth ऑने यहां सब खिशा हिए निरीटा और गूल्डीन देगा कोए रंचिए को बढंगे59 अधिरी ता बेवराखे, दुरी ता इने उम्राइचा नपपत्याए एनोस्त यो पुरिलो लगायको खेत उनको होईना किर्शक कभंगली भाडामा लियेका हो एसरी एहां दुई छुट्टा छुट्टे स्थानमा लगभग 5 रोपनी जगा भाडामा लियेर बाल मा लेको बाल मा बाल मा खटी तुरनाजा भाल मा रपनी को घशाए अथे फ़ेसमन जो नपनी को तिदाना होने ना कही ले तिनागा कही ले पजी से पंदर से राजाराम अहिले दैनिक तीन हजार रुपईया पुरीलो विक्री बाट कमा उछन। अर्थात महिना को नब्य हजार आंदान। बजार पनी सजीलो छा, सहर मा पुरियाय पुक्छा। उसोता उनको 10-15 किलो कुरीलो ता खेत नजीकई को सड़क मैं विक्री बुच्छा। बजार मा जईविक प्रभिदी बाट खेती गरियेको कुरीलो को निक्कई माग छा। उनले योकुरा पनी बुझे का छन। तेसे ले यो खेती मा उनी विकासे मल प्रयोक गर्धाईन। अल। सबी मिला राहे विशिब ले लेजिक आने येस मा येस बादे कुराब महलबा गेदाम मल पता समाधन। यो तरकाईरी खेती बाट भाकु आमदानी बाट घर को सबी गर्जो तार ने देखी चोरा होलाई राम रोष सिक्छ्या दिलाये उनले। राजारामली आखना तीम छोरालाई निजी स्कूल मारहत उच्चे सिछ्छा दिलाया काछन। उनका जेठा छोरा स्याम सुन्दर कवं अंकंग मा आर्किटेप्ट्चुर इंजिनेरिंग मा डिगरी गर देछन। माईलो छोरा बीबियेस सम्मको अध्यन पछी उखुरा पालन को काम फाले का छन। रा कांछा काहमांडव मा इंजिनेरिंग पर देछन। आपना बाबुको कर्मयोग एशेरी सम्झान छन। छोरा हम। वाले तावबा अम्रो लागीता तेरे काम गरेते हैं। आपने चाहिए सब्बेन अला एती सम्मध वालनेचे। एक जाना दे तिन तिन जाना लाए पड़ावन। तो पनी सब्बे फेरी प्रावितना मात्रा। अहिले राजाराम को दईनी की कुरीलो मात्र कुरीलो संगर जोड़ियेक छा। एसमा उनलाई साथ दियेकी छन उनकी जिवन संगिने राजमायाले। बिहाना गर को काम मा यो जोड़ी बेस्तरा अच्छा। खाना पछी खेत बारीको श्याहर सुचार मा तल्लीन हुन्छा। उन्हारु गोड मेल गरने कुरीलो का मुना हरु टीपने, मुठा पारने रा विक्रीका लागी तैयार गरने काम साथा सम्भाव उच्छा। उमेर बुढेवली तरफ़ डलकांदी गायको यो जोड़ी कुरीला का मुना टीप दा जहार उखेल दा अली ठकीत छन। तरह कुरीलो बेचेर आयको पैसाले उन्हारु को सबही ठकान विर्शाइदे छा। उन्हार जिगने राजाराम को काम बाट उनका स्रीमती ता छोरा मात रखवेगा। शयासी वर्षिय ब्रिद्ध आमापनी प्रसंद अपरूँ छा। ये सरी मेहनत गरे आर्थिक उन्हाती नेपाल मापनी शंबाव छ भनेरा प्रमाणित गरीदिये काछन। राजाराम कव अंगले। ये प्रसंग पछी पालपा मा अदुवा केतिको विकास रबिस्तार बाट किसान हरूली हासिल गरेकू ब्याबसाइक उपलब्दी प्रस्तूत गरने छों। अईले लाई छोटों विस्तारूं। पालपा को कोसेली करुआ की ढाका टोपी भनेता हमी सबे लाई थाब है के कुराहूल। अब योज जिल्ला ले थफ अरको पहिचान बनाये को छा। अदुवा को उत्पादन गरेगा। पालपा मा इस तो गाबिशा बेटना मुस्कील पर छा। जहां अदुवा को खेति नवायको होस। तेसेले तो जिल्ला अदुवा उत्पादक शहकारी संग मारफत पालपा का पच्चास वटा गाबिशमा अदुवा उत्पादक समुवा गठन गरी अदुवा खेति को ब्यावसाइक पिस्तार मा यहांका किसान अरू जुर्म रायका छा। इने किसान अरूले पालपा लाई अदुवा को जिल्ला को रुपमा चिनाओं न थाले का छा। घरों अदुवा को योग। सहकारी अवियान मारफत ब्योसाइक कृशिक हेति मा लमकी रहेको पहारी जिल्ला हो पालपा पालपा भिरालो रपारीलो भुकंडवाई को जिल्ला यहां अदुवा बेसार लगायत का नगदे बाली को संभावना ठूलो रहेको सा। बरसों देखी किसान हरूले गहूं जउं र मकै को निर्वाह मुखी खेति गरी रहेका छिये। समय को विकाश प्रम संगई नगदे बाली को संभावना लाई अंगाल ठाली का सन यहां का किसान हरू। दुऑहजार अंठाव्न शाल बात अदुवा उत्पादक सहकारी संग गठन गरेर अदुवा खेति को सहकारी अबियान सुरुगश्या अगवा कीशान हरू। 2021 सम्मा आयपुकदा, जिल्ला भरमा, दस्वटा अधुआ उत्पादक सहकारी संगको, सन्जाल विस्तार गर्ना सफल वैसके काझीyorum १ेस पश अधुआ उत्पादक सहकारी शंग को चाता संगठन खोल्यो छाता सम्स्ता बात जिल्लामा अदुवाको उत्पादन, बजारी करन, प्रशोधन र प्रवर्दन का काम हरू भई रहे का सन। सहकारी मार्फत व्यासाई क्रिशी पेशालाई अंगाले पशी पालपा का भीराला बारी हरू देखिली र खेत का गरा सम्म अदुवाको उत्पादन, प्रविती बात अदुवाको खेती गरी नसोची को आमदानी गरी रहे का सनिहां का किसान हरू। किही गाउपात सुरु भई को अदुवाको खेती अहिली पालपा का 65 गाउपिकास समिती र नगर पालिका का किही वडाहरू सम्म एक से और चालिस वटा समोह को रूप मा ठूलो संजाल बने र विस्तार भई को सौ। अहिली जिल्ला को 300 हेक्टर जमीन मा अदुवा खेती भई रहे को सौ। पालपा जिल्ला मा मात्रे बार्सिक 48,000 मेट्रिक टन अदुवा उत्पादन हुन सौ। पैक्ट र सहकारी संको सहकार्यमा संचालित यूजनाले हरेक बर्स सहाजार मेट्रिक टन का दरले अदुवा उत्पादन मा ब्रिद्दिगर्नी लक्ष लेगो सौ। गतबर्स ब्यावसाईक क्रिशी तथा ब्यापार आयोजना र अदुवा उत्पादक सहकारी संग बेच्च अदुवा खेतीलाई प्रवर्दन गर्ने उद्देश्यले सहयोग सम्जवता गरे पशी अदुवा खेतीमा ब्यावसाईक ब्यापक्ता आयको सौ। अहिले अदुवा उत्पादक सहकारी संग मा आबद्द किसान हरु अदुवा को उन्नद्वी उत्पादन गर्ने, अदुवा प्रशोदन गरेर चाना तथा पाउडर बनाई बिक्री गर्ने, कृषी अउधोगेक प्रदर्शनी मा भागलीनी लगायकता काम मा सक्री याशन अदुवा को ब्यावसाई खेती बाठा पालपा मा धंड़े 6,000 मानिशली प्रतिक्षरूप मा फारिदाली येकासन येक्टर जमीन मा अध्वा उत्पादन भागो छा रवा बार्शिक 15,000 मेट्री क्रण सम्मा अध्वा उत्पादन भायरा विक्री गर्यावसाई रवस्तावोग रूपिको ब्यूको आठ्स देखी 10 गुना बड़ी सम्मा फाले पशी कृषक खरू मक्षसन किसान हरूले उत्पादित अध्वा चिमेकी जिल्ला हरू काचमांडव लगायत भारत मा पनी निकासी गर्द थे तर भारत मा अध्वाको उत्पाद अत्यादिक पईपशी निकासी मा भनी किही कमी आएको छा आईले यो आउस्ता मा अध्वा भारत मा निकासी न वही रहायको आउस्ता चाहिए छो यह को समस्याको रुपमा अईले बुद्धा खेरी भारत माई व्यापक रुपमा अध्वा उत्पाद अन वकू कारानले भारत मा गा को अश्ता चाहिए न तिसले गर्द आईले यो परशोद अनलाई बड़ी फोकस गरेर अईले अधुआ को प्याक्त कारेकरम संगे आमले साजे दारी रुप मा तीस लाख बरावर को आमले पालपा जिल्ला को यो जुन मदन पोखरा गाविशको वार्नार पांच मा यमी यो अधुआ को संकलम केंद्रा निर्मार गर दैशू। उचीत बजार मुल्य प्राप्त गर्ना रा किसान हरुलाई बजार खोजदे हिर्ने जन्जट बाता मुक्त गरावना मदन पोखरा पांच मा तीस लाख को लगानी मा अधुआ संकलम केंद्रा निर्मार हो दैशू। अधुआ लगाएको जमीन मा मिस्रित बाली को रूप मा मकई खेती गरे र किसान हरुले दोहोर पाइडा समेत ली रहे का संद। इसरी उच्पादन भयको अधुआको उच्च बेवसाइक प्रयोग भने अजई हुन सके को सैन। निपाल बाट सस्तमा अधुआ भारत निकासे गरने अनि तेही अधुआ मसला को रूप मा निपाल मा वीत्र नी परिपाचिलाई रोके र, निपाल में प्रशोधन गरी तयारी मसला उद्धोग को रूप मा विकसित गरना सके अधुआ खेती बाट किसान हरुले पर्याप् पाल्पा नगदे बाली उत्पादन का इसाबले अधुवा संगत जोडिये रा अफनु पहिचान बनाऊना सखल बायकुछा। एक छेत्र एक उत्पादन भन्ने नेपाल सरकार को फ्रीशी निती अनुरुप। पाल्पा का किसान अरुलाई अधुवा उत्पादन मा प्रोत्साहन गराउने रा उनिहरुको ब्यावसाइक छमता अभिवर्दी गर्दे अधुवा को बजार सुनेश्चित गर्ने हो बने पाल्पा का किसान को जिवन मा मनग्य परिवर्दन ने देखिन छा। यो प्रसंग पछी शब्तरिकू त्रिकोल मा प्यूने पानी अभाव मा काकापूल को नियती भगिरेका इस्तानी अरुको दैनी प्रक्तुतिकार प्छों। अले लाई छोटों पिस्दाव। पहला अवस्तान आजोगतियो तांसान पसल ची आगो खोले रहा। अन्ते सहे बाटा। दिनमा स्वपचाष्र प्रवणी आपनों गहर परिबार लेक साक्टार नपनी मुश्किर बाई रहा काईशती है। प्रतिक्छागर पोस। पानी बिना मानिस को दैनी की सम्भब छाइन। पानी जीवन हो। तरा सब्तरीको त्रिकोल का बासिन्दा खाने पानी को अभाबमा कसरी तड़ बिलैका छा। जहां हरेक दिन बिहान तीन बजे देखी नई इनार मा पानी भर्नी हरुको घोईचो लाग छा। गाउली हरु आपना खाली भाणा भर्न इनार मा बालती डुबाउन तच्छाड मच्छाड गर छा। बल मिच्च्याई समेत हुन छा। तरा पानी सभईले पाउदैनन। यो ब्यथा हो मुशहरी टूल का बासिन्दा को। सप्तरी जिल्ला को त्रिकूल काविश उडा नम्मर छा मा रहेको मुशहरी गाउमा एक से पचास भंदा बड़ी घर परिबार बसुबास कर छा। जहां एउटा मात्र इनार छा। बालुवा मिशियेको यो धमीलो पानी खाना पकाउन, पिऊन, लत्ता कपडा दोनमा प्रयोक गर्णुको बिकल्प छाईना एहा। तेई पानी पनी प्रियाप्त छाईना। इनार को पानी बिहान सात बजदा नबजदै शकिन छा। आधा भन्दा बड़ी गाउले हरूले पानी को पालो नई पाउदै नन। बिहान तेशे बिच्छा। इनार मा पानी जम्मा नहुनजेल फेरी रित्ता भाना लियेर पर्खी रहन्छान उनिहरू। अनि फेरी पुराने प्रतिस्प्रधा शुरू हुन्छा। इसरी बिहानी देखी जन्ड़ै पाच घंटा पानी भारने छिना जपडी मैं उन्हर को समय बिच्छा। कसेली पनी विश्वास गर्धाइनन मा धेसमा प्यूने पानी को एती सारो समस्या होला भाने रा। तर सप्तरी को मुशहर बस्ती का बासिन डाले भोगे को कटू एथार्थ एही हो। कहीं चीब को एप्ड मने जब लगार्ध अधेती वन्टाइश्वास गर्धा मुश्या थार्णे फ्रिश्वास गर्धाइनन मा विच्छ अधिक्ता तबक्रीपणाश बीपन दलीग जन्जाति बशवास गर्ने युबश्तिका अधिकांज अभीभावक खरू मजदुरी गर्न बिहानाई निश्कमु पर छा नत्र उनिहरुको परिभार को मुखमा माड लाग दैना पानी भार्ने काम छोरा छोरी को हुन छा विद्यालाई जाने समयमा इनार को वरी परी पानी कुरेर जसको दिन बिर्चा पुरुस हरुको थुप्रे काम पनी छा रोजगारी गर्नु पर छा उनिहरु रोजगारी तीरा जान छा अब केटा केटी यहरु घर मा बसे को हुन छा यहां धेरे बेर बसनु पर छा पानी छाई ना त्यसेले उनी अजमां तो नियता आया भने उताको रोजगारी छूट छा। उसोता हामरू मधेश मां पानी को स्रोत नभय को ओईना। भुमिगत पानी जहीं कहीं प्रस्षते निकाला सके छा। तर अहिले पनी मधेश का बिपन्न हरुको धेरी बस्ती मां एस्तो समस्या देखना पायें छा। कीना। मुर्शहरी र तराई का अन्य एस्ते बस्ती हरुको यू पीडादाई दैनी की कहीले सम्मा। ग्रामीन जनतालाई स्वस्त शुरक्षित खाने पानी पुर्यावने नाममा अरववं खर्च बैरेकुछा नेपालमा। खाने पाने को छेत्रमा कामगरनी दर्जनों सस्ता कारेरत पनी छन। तरह दैनिक साथ घंटा बंदा बड़ी समय खाने पानी को जोह मैं खर्चनु परने बाद्देता तराय का बस्तिमा पेटिन छा। भवगोलिक बिकर्ता भहे का अन्य ठाउं को अबस्ता कस्तो भला कल पना गर्नुस्ता। आजको प्रस्तुति एतिनी। यो कारिक्रम मा हमी तपाईं दर्शक सामू आजको नेपाल को यस्ताई बास्तबिक्ता रा आवसेकता राखचों। जसली तपाईं हामरो जिबन को गती रा सैली संग सीधा सरोका राखेगों छा। तपाईं संग पनी कुनें यस्ता बिशेर चान्बने हामिलाई संपर का गर्नुस्त। आरको हपता नया बिशेका साथ उपस्तुत हुने छों। तब सम्मका लागी आग्या दिनुस्त। नमस्कार। अबस्त। झॉचल झॉचल झाल झॉचल झाल झाल झाल